हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ घर पर ही रखे बहुत कम सामान से बनकर तैयार हो जाने वाली बहुत ही चटपटे और कुरकुरे नाश्ते की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे आप सिर्फ पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं और इसे ब्रेकफास्ट या फिर शाम की चाय के साथ एंजॉय भी कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने मीडियम साइज़ का कच्चा आलू लिया है। आलू को छील कर हमने पानी में डाल दिया था जिससे ये काला ना पड़े। तो अब इसे हम ग्रेट करेंगे। तो बड़े वाले छेदों की तरफ से ही इसे हम ग्रेट कर रहे हैं, जिससे जो आलू के लच्छे हैं वो थोड़े से बड़े और मोटे मिलेंगे हमें। तो ये देखिए, इसी तरह से पूरे आलू को हम ग्रेट कर लेंगे और इसे हमने पानी में ही ग्रेट किया है जिससे ये काला ना पड़े। तो आलू में बहुत सारा स्टार्च होता है, तो दो से तीन बार इसे अच्छे से हम धुल लेंगे और उसके बाद इसे हमने स्टेनर पे निकाल दिया है जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। तो इसे स्टेनर पर ही छोड़ देते हैं, तब तक हम दूसरी तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक बड़ा बर्तन लिया है और ये दो मीडियम साइज़ के प्याज हैं जिनको हमने लंबे लंबे स्लाइस में पतला काट रखा है। तो इसको बॉल में हम डाल देते हैं और इसी में डाल देंगे एक छोटी चम्मच हम नमक, और नमक को प्याज में अच्छे से मिक्स करेंगे। इससे प्याज एक तो अपना पानी छोड़ देगा और दूसरा जो ये प्याज के स्लाइस हैं वो अलग भी हो जाएंगे। तो ये देखिए, अच्छे से इसे हमने मिक्स कर लिया है और जो आलू हमने ग्रेट करके रखा था उसको भी हम इसमें डाल देंगे। तो कुछ और चीज़ें भी हम इसमें डाल देते हैं। तो आधा इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके डाल देंगे। तीन से चार करी पत्ते हैं जिन्हें हमने बारीक काट लिया है, इनको डाल देंगे। साथ में दो हरी मिर्च बारीक काट के हम डाल देते हैं और ढेर सारा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब आधी छोटी चम्मच अजवाइन है, इसे हाथों से रगड़ कर डाल देंगे। इससे नाश्ते में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और थोड़ी सी इसमें हींग भी डाल देते हैं। साथ में आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, अगर तीखा कम खाते हो तो मिर्च कम डालिएगा। और आधी ही चम्मच इसमें हमने काली मिर्च पाउडर भी डाला है। और अब सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। तो इस नाश्ते को हम प्याज और आलू से बना रहे हैं जो कि हमारे घर में हमेशा होता ही है। तो ये देखिए, अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। अब इसे पाँच मिनट के लिए ढक कर रख देंगे जिससे आलू और प्याज अच्छे से पानी छोड़ देगा और उसमें हम अपना नाश्ता बनाएंगे। तो तकरीबन पाँच मिनट हो गए हैं और ये देखिए, आलू और प्याज थोड़े सॉफ्ट भी हो गए हैं और इन्होंने अपना पानी छोड़ दिया है। तो चलिए अब आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर आधा कप हमने चावल का आटा लिया है, इसे डाल देते हैं। इससे नाश्ता बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा बनेगा। और साथ में दो चम्मच इसमें हम बेसन डालेंगे और एक चम्मच इसमें हम दही डाल देते हैं। अगर आपके पास दही ना हो तो एक चम्मच आप नींबू का रस डाल दीजिएगा। और अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इसमें पानी नहीं डालेंगे, जो प्याज और आलू से जो पानी निकला है उसी से हम इसका एक डो तैयार करेंगे।
तो ये देखिए, सभी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो गई हैं और बिल्कुल डो की तरह से बन रही है। तो ये देखिए, इसको चेक करते हैं तो ये देखिए अच्छे से ये बाइंड हो रहा है। तो चलिए अब फटाफट से इसका हम डो तैयार कर लेते हैं। तो ये लीजिए, हमारा नाश्ते का डो बनकर तैयार हो गया। तो चलिए अब इसका हम नाश्ता भी बना लेते हैं। तो हाथों को धुलकर थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं और अब इसका थोड़ा सा मिक्स लेंगे। तो नींबू के आकार का छोटा सा गोला बनाएंगे। तो आप नाश्ते को कोई भी शेप दे सकते हैं, चाहे तो आप इस तरह से गोल गोल नाश्ता बना सकते हैं। और आज इन्हें हम बड़े का शेप दे रहे हैं। तो इसकी हमने टिकिया बना ली और बीच में एक छोटा सा होल कर देंगे। ये देखिए, तो इसी तरह से सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपको हमारी ये रेसिपी ज़रा भी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलिएगा। तो ये देखिए, दूसरा नाश्ता भी बनकर तैयार हो गया। तो सारा नाश्ता इसी तरह से हमने बना लिया है। अब इन्हें हम फ्राई भी कर लेते हैं। तो तेल गरम होने के लिए हमने पहले ही रख दिया था। गरम तेल में ही इस नाश्ते को हम फ्राई करेंगे। तो एक बार में जितना नाश्ता आ जाता है उतना पहले हम डाल देंगे और उसके बाद गैस की फ्लेम हम मीडियम कर देंगे। और जब एक साइड से हल्का सा इस पर कलर आ जाएगा तो इनको हम पलट देंगे और दूसरी साइड से भी बढ़िया गोल्डन कलर आने तक इन्हें हम फ्राई करेंगे। तो इस समय गैस की फ्लेम बिल्कुल मीडियम ही रखेंगे और दूसरी साइड से भी हल्का गोल्डन कलर आने देंगे। तो ये देखिए, दूसरी साइड से भी बढ़िया सा गोल्डन कलर आ चुका है। अब लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए इन्हें हम फ्राई कर लेंगे, जिससे ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा हो जाएगा। तो ये देखिए, कितना बढ़िया नाश्ते पे कलर आ चुका है और दोनों साइड से ये बहुत बढ़िया क्रिस्पी हो चुके हैं। तो चलिए अब फटाफट से इनको हम निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने आलू और प्याज के पकौड़े तो बहुत बार खाए होंगे। एक बार इस नए तरह से बने आलू प्याज के बड़ों को भी बनाकर ट्राई करिएगा, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। तो सुनिए आपने आवाज़, कितने क्रिस्पी बने हैं। तो लीजिए, नाश्ता बनकर हमारा तैयार हो गया और आज इसे हमने टमाटो केचप के साथ सर्व किया है। तोड़कर भी हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। आप इसे सुबह ब्रेकफास्ट में या फिर शाम की चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। सिर्फ पाँच मिनट में ये बनकर तैयार भी हो जाते हैं। तो कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.